इनदोर के पास इस्तितidenald प्रयटक स्थल मॉंडव के किस्से तो पूरे देश में मशूर हैं यहां के पराचीन मालों को देखने के लिए पूरे देश ही नहीं विदेश से भी प्रयटक आते हैं यहां के कई कहानियां हैं यहां के माहरानी थी रूप मती जे हैं, रूप मती से शादी की थी सुल्तान पाज बाहद दूर ने रूप मती हिंदू परिवार की महला थी और उनके बारे में है कहा चाता है कि वे वे बहत सुन्दर ती और बहुत अच्छा गाती भी थी और उनके इन्ही दोनों गुनों से मोहित होकर बाज बाददुर ने उनसे विवाध कर लिया था कुल मिलाकर उनके विवाध के बाद रूपमती नहीं शर्ट रखी थी कि वे नर्बदा के दर्शन करने बाद यी भुशन करेंगी इसलिए बाज बाद दूर दौरा मांडों में एक ऐसा महल बनवाया गया जहां से नर्वदा नदी इस पस्ट दिखाई दिती थी महां से नर्वदाहजी के दर्शन करने के बाद रूपमती अपना भुजन गरहन करती लेकिन इसके साथ ही एक और किस्सा यह है कि रूपमती की खुबसूरती के चर्चे सबी दूर हो रहे थे उनकी खुबसूरती के चर्चे अकबर के सेना पती आदम खान तक भी पहुँचे और आदम खान ने रूपमती को पाने के लिए यह योजना बनाई कि किसी तरह से मांडों पर हमला कर दिया जाए जब बाज बहाद्दूर को इसके बारे में जानकारी मिली तो वह रानी को छोड़कर गुजराद भाग गया इस बीच जब हमला हुआ और रानी को ऐसा लगा कि अब उनके बचने की कोई संभावना नहीं है तो उन्होंने जहर खा लिया रानी का मकबरा आज भी सारंगपुर में स्थित है जो उनकी यादों को ताजा करता है